एथिकल हैकिंग फ्री में सीखने के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारे यूटूब चैनल को और नए वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए क्लिक किजिए बैल आइकन पर एलाव करता है क्या हम हैकिंगे प्रैक्टिकल वीडियो डालकर यूटूब से रर्निंग कर सकते हैं दोस्तो यह सवाल मुझसे कई लोग पूछते हैं तो आज इस वीडियो में इसी सवाल का जवाब देने वाला हूँ जितना मैंने एक्सप्रेंस किया है और यूटूब को ज जाएंगी और दोस्तो ऐसा हुआ भी मेरे वीडियो डिलेट भी हुए और स्ट्राइक भी आई मैंने इसके बारे में कई वार यूटूब से पूछा कई वार यूटूब से कॉंटेट करने की कोशिस की पर मुझे इसका सही जवाब नहीं मिला कि ये वीडियो क्यों वार से मिला कई तरह के कॉंटेंट क्रेटर महाँ पर मौझूद थे जैसे की योगा डांसर बाइकर रोस्टर टेलर जोतिस और कई टेक चनल वाले वी थे तो वहां उन्होंने यूटूब चैनल को ग्रो करने के कई तरीके बताए जिनको एपलाई करने के बाद अपनी इंक पर पहुंच सकते हैं कि हैकिंगे प्रेक्टिकल डालना सही है या गलत है तब मैंने उनसे पूझा कि हम एथिकल हैकिंगे प्रेक्टिकल अपने चैनल पर डाल सकते हैं तो उन्होंने सीधा जवाब दिया नहीं वो बोले कि आपका चैनल टर्मिनेट हो सकता है उन्होंने ए है केकर कि यह education परपच के लिए है तो यह गलत है YouTube इसको allow नहीं करेगा तो दोस्तों इस पर मैंने बोला कि बहुत से channel है जो पहले से ही चल रहे हैं काफी साल से चल रहे हैं मैं अपने देश की नहीं बाहर की भी बात कर रहा हूं कई सारे बाहर के channel हैं जो इस तरह के content डालते ह हैं तो दोस्तों उन्होंने बोला कि यदि आप YouTube पर पैसे कमाने के लिए हो तो अपना content change कर लीजिए ऐसे वीडियो पर ads कम आएंगी बस दोस्तों हमारी इतनी बात हो पाई थी उनको अपनी flight पकड़नी थी तो आप इससे idea लगा सकते हैं कि क्या hacking के वीडियो डालना सही है या गलत है खेर दोस्तों डाउट तो मेरा अभी भी क्लियर नहीं है पर जो नई YouTubers हैं जिन्होंने मुझसे या किसी से इंस्पायर होकर hacking का चनल खोला है उस पर वो hacking के practical डालते हैं तो एक बार सोच लीजिए इसके बारे में अच्छी तरह से पता कर लीजिए कहीं आपकी मह करने की कोशिस कर रहा हूं जो एक सही राय है वो ही मैं आपको देने की कोशिस कर रहा हूं मैं इस वीडियो को बहुत पहले ही डाल देता पर मैंने इसी बज़े से इसको नहीं डाला पर अवी कुछ दिन पहले मेरे पास एक YouTuber का फोन आया उनका वी चैनल हैकिंग के उपर ही क्या मेरे वीडियो भी डिलीट होते हैं क्या मेरे चैनल पर भी स्ट्राइक आती है तो फिर दोस्तों मैंने सोचा ये किसी की साथ भी हो सकता है आप महिनों तक YouTube पर महनत कर रहे हैं और अचानक से आपका चैनल टर्मिनेट हो जाए तो आप सोच सकते हैं कि आप कैसा फील कर आप किसी भी बड़े यूट्यूबर से पूछ लीजिए वो हैकिंग के वीडियो के लिए साफ मना करेगा अब चाहे वो टैक्टिंकल गुरुजी हो या जो YouTube के बारे में गायड करते हैं जैसे कि हमारे माई स्मार्ट सपोर्ट के धर्मिन सर तो मैंने उनके कई वीडियो मे यूट्यूब पर डालना अवाइड कर रहा हूं तो इनको मैंने आप तक पहुंचाने का एक नया रास्ता सोचा है जो मैं आपको आगे बताऊंगा अब आप सोच रहे होंगे कि फिर मैं क्यों ऐसे वीडियो डालता हूं तो मैं अपनी बात करूं यदि मेरा चैनल टर्मिन होता है कि एड्स बहुत कम आएंगी बिल्कुल ना के बरावर क्योंकि दोस्तों ऐसे वीडियो एड़ोटाजर फेर्ली नहीं है यह देखिए मैं आपको अवी हाली का एक्जंबल बताता हूं यह मेरा पिछला वीडियो है और आप देख सकते हैं दोस्तों इस पे येलो वी रिजेक्ट कर दिया गया है अब आप जानते हैं कि मेरे ज़्यादतर वीडियो एथिकल हैं के प्रेक्टिकल वीडियो ही होते हैं तो आप आइडिया लगा सकते हैं कि मैं यूट्यूब से कितना अर्न करता होंगा पर दोस्तों इन सब के बावजूद भी मैं आपके लि तो मैं पहले उसी पर ध्यान देता हूँ सही बात तो यह है मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं जानता पर जितना मैंने इसके बारे में इन्फरमिशन निकाली है इसके बारे में मैंने जाना है तो मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि रियल हैकिंगे प्रेक्टिकल चैनल के लिए नुकसान दायक हो सकते हैं अभी नहीं तो बाद में दोस्तो यह कोई जरूरी नहीं है कि आपने आज वीडियो डाला और कली आपके चैनल पर स्ट्राइक आ जाएगी यह स्ट्राइक आपके चैनल पर कभी भी आ सकती है यदि आप यूट्यूब पर पैसे कमाने के लिए आए हो तो आप हैकिंग के प्रेक्टिकल वीडियो मट डालिये बस दोस्तो मैं आपसे यही कहना चाऊंगा बाकि आपकी मर्जी है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा जिदि आपके कोई सवालों सुझाव हैं तो जरूर कमेंट करके बताईए मैं उस पर बचार जरूर करूंगा तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही जल्दी मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में दित रही है टेक चिप धन्यवाद आपका दिन शुब हो